नमस्कार, आप देख रहे हैं बाहू एक्सप्रेस और मैं हूं आपके साथ रितिका। तो इस समय की अपडेट ये है कि एक बार फिर से इलेक्शन जो है उसके बारे में बातचीत शुरू हुई है और अब Elections की डेट जो है वो भी सामने आ चुकी है और ये Elections जो हैं वो हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के जो है वो उसके किए जाएंगे, क्योंकि दो तीन बार इससे पहले भी जो है इस बारे में चर्चा हुई, इसकी डेट जो है वो निकाली गई, लेकिन Elections जो है वो नहीं हो पाए क्योंकि कोविड जो है वो पिछले साल से, यानी कि 2020 से जो है वो कोविड चल रहा है। प्रोटोकॉल्स को मद्देनज़र रखते हुए हर कोई चीज़ जो बंद थी, रिस्ट्रिक्शंस लगी हुई थी, उसको मद्देनज़र रखते हुए जो है Elections नहीं हो पाएंगे, हो पाए थे। तो इसीलिए जो है एक बार फिर से डेट अनाउंस कर दी गई है और इसमें भी जो है पहले डेट किसी कोई और फाइनल की थी और अब जो है फिर डेट कोई और जो है वो लास्ट फाइनल कर दी गई है। यानी कि मैं आपको बता दूं जो हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के Elections होने हैं वो 28 अगस्त को होंगे। इससे पहले जो है 14 अगस्त को निर्धारित किया गया था, यानी कि 14 अगस्त को जो है वो Elections होंगे और 15 को उसका नतीजा बताया जाएगा। लेकिन 15 को आप लोगों को पता है कि इंडिपेंडेंस डे है जिसमें छुट्टी रहती है, इस वजह से इसे आगे बढ़ा दिया गया, यानी कि इसे 21 पर निर्धारित कर दिया गया, यानी कि 21 अगस्त पर निर्धारित कर दिया गया कि 21 को Elections होंगे और 22 को इसका रिजल्ट आएगा। लेकिन 22 को जो है रक्षाबंधन है और रक्षाबंधन की भी जो है वो छुट्टी रहेगी, इसलिए अब फाइनल डेट जो है वो निकल कर आई है और वो फाइनल डेट जो है वो 28 की है और 29 को इसका रिजल्ट जो है वो निकाल दिया जाएगा। इससे पहले भी दो से तीन बार जो है Elections के बारे में बातचीत हुई थी और इसकी डेट जो है अनाउंस की गई थी, लेकिन कोविड प्रोटोकॉल्स को मद्देनज़र रखते हुए Elections नहीं हो पाए थे, इसलिए दो तीन साल बाद अब जो है वो Elections होंगे हाईकोर्ट बार एसोसिएशन की और उसकी फाइनल तिथि जो है, यानी कि उसकी फाइनल डेट जो है वो 28 अगस्त को आ चुकी है और 28 अगस्त को जो है प्रधान समेत बहुत सारे अन्य पद जो रहते हैं वहाँ पर उसके लिए इलेक्शन जो हैं वो होंगे, यानी कि जो हाईकोर्ट बार एसोसिएशन है उसके लिए प्रधान का जो पद रहता है उसके लिए और साथ ही साथ बाकी जो अन्य पद रहते हैं उनके लिए मतदान जो है वो होगा। और अगले दिन सुबह 11 बजे यानी कि 29 अगस्त को ही जो है चुनाव नतीजों की घोषणा कर दी जाएगी और बार एसोसिएशन की बैठक में ये फैसला लिया गया है कि Elections जो हैं उसे 28 को निर्धारित किया जाएगा। और ये तमाम सुझाव और चर्चा के बाद जो है सर्वसम्मति यानी कि सबकी सहमति से ही जो है ये फैसला लिया गया है। और इसके पहले पिछले दो सालों में तीन बार चुनाव कराने की घोषणा की गई थी, लेकिन कोविड पाबंदियों के चलते जो है ये नहीं हो पाया था। लेकिन अब जो है वो डेट फाइनल हो चुकी है 28। कई लोग 14 सोच रहे थे, लेकिन 15 को इंडिपेंडेंस डे का हॉलीडे होता है, इसीलिए 14 को कैंसिल कर दिए गए। उसके बाद कई लोग सोच रहे थे कि 21 को होंगे, लेकिन 22 को रक्षाबंधन का हॉलीडे होता है, इसीलिए उसको तब भी कैंसिल कर दिए गए। और अब जो है Elections की डेट को 28 कर दिया और ये हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के Elections जो हैं वो होने वाले हैं, जो कि कोविड पाबंदियों के बाद अब जो है, क्योंकि आप लोग जानते ही हैं कि कितनी रेस्ट्रिक्शंस जो हैं उस समय लगी हुई थी, तो उस समय कोविड के टाइम पे ज़्यादा गैदरिंग करना या किसी भी तरह की Elections करना जो है वो नामुमकिन सा था। इसीलिए अब दो सालों बाद अब जो है वो चुनाव होने वाले हैं, यानी कि Elections जो हैं वो हाईकोर्ट बार एसोसिएशन के होने वाले हैं और वो डेट जो है वो 28 को या 29 को सुबह 11 बजे इसके नतीजे जो हैं वो आ जाएंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपनी राय देना ना भूलें और ऐसे जुड़ रहे हैं Bahu Express के साथ।